दोस्तों नमस्ते।
उमंग में आपका स्वागत है।
मैं हूँ वंशज।
मैं हूँ श्रेया। वंशिस, तुमने कभी कौए पे कहानी सुनी है क्या?
हाँ मैंने बहुत सारी कौवा पे कहानी सुनी है।
अच्छा तो एक कहानी सुनाना तो।
उम्म, उम्म, कौवे पे कहानी। उम्म,
मुझे पता है तुम्हें कोई भी कहानी याद नहीं है।
याद तो थी मगर भूल गया।
चलो कोई बात नहीं, आज हम कौए पे एक कहानी सुनते हैं।
तो हो जाए कौवे पे कहानी।
आओ बच्चों, एक नई कहानी सुनो। कलौंजी कौवे की कहानी। कलौंजी कौवा हम्म बड़ा मतवाला। हमेशा इधर से उधर पंख फड़फड़ाता रहता। बहुत गर्मी हो रही थी। उसने अपनी अम्मा से कहा, अम्मा अम्मा, क्या मैं थोड़ी देर बाहर घूम आऊँ? उसकी अम्मा ने उसे साफ़ कह दिया, नहीं नहीं, बहुत गर्मी हो रही है। बिल्कुल भी घर से बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं। समझ गए ना? निकलोगे तो फिर देखना। कलौंजी कौआ बेचारा घर में बैठा बैठा सोचने लगा, करूँ तो क्या करूँ, करूँ तो क्या करूँ, बिना घूमे फिरे तो मन नहीं लग रहा। आ, मन नहीं लग रहा। अम्मा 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 चलो ना, कहीं घूमने चलते हैं, अब तो शाम भी हो आई है। अम्मा बोली, चलो जब तुम इतना कह रहे हो तो चार दिन के लिए तुम्हारी नानी के घर चलते हैं। सच्ची अम्मा, सच्ची। कलौंजी खुश हो गया है? खुश होकर कलौंजी बोला, अच्छा चलो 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 चलो, मैं तैयारी कर लेता हूँ, मैं तैयारी कर लेता हूँ। नानी के घर जाएँगे, दूध मलाई खाएँगे। और बस रास्ते भर कलौंजी कौआ यही गाता रहा, नानी के घर जाएँगे, दूध मलाई खाएँगे, नानी के घर जाएँगे, दूध मलाई खाएँगे, मोटे होकर आएँगे।
नानी के घर पहुँचते पहुँचते रात हो गई। नानी ने कलौंजी को कहा, ले अच्छे से खा, नानी के घर आया है, हाँ खूब खा, खुश हो, हैं? हाँ। बस रात को तो सब सो गए। सुबह हुई, गाँव के सभी बच्चों के साथ नानी ने कलौंजी को तालाब में नहाने के लिए भेज दिया। अच्छा, कौन-कौन था भाई वहाँ? वहाँ था टिन टिन मेंढक, चिन चिन चिड़िया, डब्बू बंदर, गोलू खरगोश और <laughs> कलौंजी कौआ। ये सब एक छोटी सी टोली बनाकर हँसते गाते नाचते लहराते तालाब पर पहुँचे। और भाई तालाब पर पहुँचे, ठंडा ठंडा पानी दिखा तो खुद को रोक नहीं पाए और छपाक छपाक पानी में डुबकियाँ लगाने लगे, खेलने लगे। डब्बू बंदर लेकिन दूर पेड़ की एक डाली पर जाकर बैठ गया। सबने उसे कितना बुलाया, अरे आओ ना, आओ आओ, हमारे साथ पानी में आकर खेलो, आओ आओ हमारे साथ पानी में आकर खेलो, बहुत आनंद आएगा, बहुत ठंडा ठंडा पानी है। पर डब्बू बंदर हम्म, बहुत शर्मीला, घबराता हुआ बोला, नहीं नहीं मैं यहीं ठीक हूँ, नहीं मैं, मैं यहीं ठीक हूँ। सच बताऊँ बहुत मजा आ रहा है तुम सबको यहाँ से खेलता हुआ देखकर। और हाँ, यहाँ से जंगल दूर दूर तक दिखाई दे रहा है। हा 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 हा, कितने सारे पेड़ हैं यहाँ, सब दिखाई दे रहे हैं। हाँ, सब दिखाई दे रहे हैं मुझे। कलौंजी कौआ बोला, सच में तुम्हें जंगल के सारे पेड़ नजर आ रहे हैं? और तेजी के साथ उड़ता हुआ वो डब्बू बंदर के साथ पेड़ पर जा बैठा। हो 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 हो, ये क्या हो रहा है? हम्म, कलौंजी कौवे की नजर एक आदमी पर पड़ी। कुल्हाड़ी से पेड़ काट रहा था वो।
कलौंजी बोला, अरे अरे, ये क्या कर रहे हो? अरे, लेकिन उस आदमी ने तो उसकी एक बात भी नहीं सुनी। कलौंजी फिर बोला, अरे अरे, ये आदमी तो एक एक कर सारे पेड़ गिराता जा रहा है। डब्बू बंदर बोला, ये कौन सी नई बात है? यहाँ तो रोज ही ना जाने कितने ही पेड़ कटते हैं। डब्बू का बस इतना सा कहना था कि कलौंजी फटाफट डाली से उड़ा और सीधा पहुँच गया। कहाँ? हाँ, जंगल के उस ओर जहाँ एक एक कर पेड़ काट काट कर गिराए जा रहे थे। वहाँ पहुँचते ही कलौंजी बोला, क्यों भाई, क्यों हैं? इतने पेड़ एक के बाद एक काटे जा रहे हो, काटे जा रहे हो, हैं? ये क्या कर रहे हो? आदमी बोला, ए, देखो हमें अपना काम करने दो और जाओ तुम भी अपना काम करो, आया बड़ा हमें बताने वाला। कलौंजी को समझ में आ गया, इस तरह उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। हम्म, तो क्या किया जाए, क्या किया जाए? कलौंजी कौआ सोचने लगा। हाँ, होशियार तो था ही कलौंजी। उसने पता है क्या किया? उसने अपनी चोंच उस आदमी को चुभानी शुरू कर दी। आदमी ज़ोर से चिल्लाया, आ, अरे ये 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 क्या कर रहे हो? अरे क्या कर रहे हो भाई, मुझे दर्द हो रहा है, मुझे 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 चोंच क्यों मार रहे हो? मैंने क्या बिगाड़ा तो? हटो हटो हटो। कलौंजी ने उस आदमी को समझाया, देखो जैसे तुम्हें दर्द होता है ना, वैसे ही इन पेड़ों को भी दर्द होता है। बेचारे ये पेड़ बता नहीं सकते कि इन्हें कितना दर्द होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम इन पेड़ों के बारे में ना सोचें। हम्म, अब आप बताओ, इन पेड़ों ने आपका क्या बिगाड़ा है? बताओ बताओ। हाँ? हम्म, आदमी को सारी बात समझ में आ गई। बोला, ठीक है भाई, ठीक है, समझ गया मैं। हम्म, आज के बाद कभी पेड़ नहीं काटूँगा, वादा करता हूँ। और हाँ, एक वादा और करता हूँ, आज के बाद जहाँ तक हो सकेगा मैं ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाऊँगा और बाकी लोगों को भी समझाऊँगा कि पेड़ नहीं काटने चाहिए, इनसे जंगल नष्ट होता है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अधिक से अधिक पेड़ लगाएँ ताकि इस धरती की हरियाली बनी रहे। क्यों? ठीक कहा ना मैंने? कलौंजी कौआ खुश हो गया। बोला हाँ हाँ बिल्कुल ठीक कहा तुमने। हाँ और जाओ, जाकर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये बात समझाओ। बस, तभी आसपास के जानवर कलौंजी और आदमी की बातचीत सुनकर पास आ गए। सारी बातचीत समझ गए। उन्होंने कलौंजी के साहस पर तालियाँ बजाईं और सिर्फ़ साहस पर ही नहीं, समझदारी पर भी। और फिर क्या हुआ? कलौंजी को अपने कंधे पर बिठा के बंदर, डब्बू बंदर यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ फुदकने लगा। और बस फिर शाम हो गई और कलौंजी कौआ फिर से अपनी नानी के घर पहुँच गया।
तो बताओ अंशित, तुम्हें कहानी कैसी लगी?
मुझे तो कहानी बहुत अच्छी लगी।
कौवा कितना समझदार था ना?
हाँ, उसने अपनी बुद्धि से पेड़ कटने से बचा लिए
तो इस कहानी से तुमने क्या सीखा?
कि हमें पेड़ नहीं काटने चाहिए।
चलो तो अब ये बताओ इस कहानी का क्या नाम होना चाहिए?
हम्म, इस कहानी का नाम होना चाहिए कलौंजी कौवा चला घूमने।
हाँ हाँ ये नाम अच्छा है। तो दोस्तों अब हम चलते हैं।
अगली बार फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।
तब तक के लिए नमस्ते।
कलाकार सुचित्रा सेनगुप्ता, ध्वनियांकन बटिलांग लिंदो, आलेख, वाचन, निर्माण, निर्देशन और ध्वनि संपादन गीतिका उनियाल, प्रस्तुति C I E T N C E R T.